अलू अर्जुन ने एक बार फिर सभी का दिल जीत लिया है हार तरफ यही कहा जा रहा है कि अलू अर्जुन से बॉलिवुड को सीखना चाहिए चारो तरफ यही बाते क्यों चल रही है चरिए इस वीडियो में हम आपको बताते हैं अर्जुन को जनता बहुत पसंद करती है करियर में ज्यादातर काम साउथ में करने वाले अर्जुन को नौर्थ भारत में भी फैंस बहुत फॉलो करते हैं पुष्पा तो याद ही होगा आपको वही लेकिन खबर यह है कि अलू अर्जुन ने अब पुष्पा 2 के लिए एक बहुत बड़ी ब्रैंड डील को रिजेक्ट कर दिया है अलू अर्जुन ने अपने फिल्म के लिए एक बड़े ब्रैंड की डील को रिजक्ट किया है और वज़ा है कि वो अपनी फिल्म से कोई भी गलत आदत दर्शों को तक नहीं पहुचाना चाहते पुष्पा फ्रैंच्वाइजी में भले अर्जुन एक राउडी किरदार निभा रहे हैं लेकिन कुछ एक लाइन ऐसी है जिन्हें वो पार नहीं कर सकते यहाँ ध्यान देने वाली बात ही है कि जहां एक तरफ अलू अर्जुन शराब पान के एड जो की 10 करोड के हैं उन्हें ठुकरा चुके हैं वही गुटका विज्यापन मामले में बॉलिवूट के एक्टर अक्षे कुमार शारुखान और अजयर देवगन को नोटिस दिया जा चुका है इसी वजह से हर तरफ अलू अर्जुन की चर्च है जहां एक तरफ 10 करोड का एड पुष्पा ने ठुकरा दिया है कि 10 करोड के आगे पुष्पा नहीं जुकेगा यह कहके कि उनकी भी कुछ लिमिट्स हैं वो दर्शकों तक गलत चीज़ें नहीं पहुचा सक को एड के बारे में अलू अर्जुन से सीखना चाहिए आपको यह बताते हैं कि अलू अर्जुन ने हमीशा तंबाकू गुठका और शराब के ब्रेंड करने से परहेस किया है अब आपको बता दें कि एक रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने पुष्पा टू के लिए ऐसी ह कर रहे थे फिल्म में जब पुष्पा राज का किरदार शराब पीता या तंबाकू खाता है तो ब्रेंड को लगा कि लोगों में इससे क्रेज आ सकता है इस डील के लिए ब्रेंड की तरफ से मेकर्स को 10 करोड रुपे का ओफर दिया गया था लेकिन अर्जुन ने इसलिए इंकार कर दिया कि वो ऐसे ब्रेंड्स प्रमोट करने में कमफ़र्टेबल नहीं है रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि वो फैंस में ऐसी गलत आदते डालना नहीं चाहते या लोगों तक गलत आदते नहीं पहुचाना चाहते तो सोचने वाला सवाल यह है कि क्या करना चाहते?